नमस्कार मैं सुरिष्क मार और आप देख रहे हैं पलपल रतिया में कई दुकानों के ताले तूटे हजारों की नगदी चोरी और सिसिक टीवी केमरे में हुए चोर कैन पलिस जांच में जूटी है आपको बता दें कि रात रविवार देर रातरी को रतिया के फत्यवाद रोड पर अनाजमंडी रोड के पास में अग्यात चोरों ने कई दुकानों के ताले तोड़ कर हजारों की नगदी चुरा ली दुकान दार जब सुबहे दुकान खोनने के लिए पहुँचे तो दुकानों के ताले तूटे देखकरके उनके होश ओड़ गया और हगरकप मच गया दुकांदारों ने चोरी की सूचना तुरंट पुलिस को दी और सूचना बिलने के तुरंट बाद पुलिस जांज के लिए मौके पर पहुंची चोरी के घटना एक कुछ दुकानों में लगे CCTV कैमरों में कैद हो चुकी है जिसमें देखा गया कि एक बाइक सवार दो यूकों ने चोरी की घटना को अंजाम देते हुए दिखाई दे रहे हैं प्राब जानकारी के अनुशार आज सुबह अनाजमंडी रोड पर फत्यवाद रोड के नजदीक जब दुकानदार अपनी दुकाने खोलने के लिए पहुंचे तो उनने देखा कि दुकानों के ताले तूटे पड़े हैं इससे लोगों में रोश फैल गया फत्यवाद रोड पर शिंगला किरियाना स्टोर में चोरों ने ताले तोड कर गल्ले में पड़े हजार रुपे की नगदी को चुरा लिया जबकि साथ लगते शर्मा मोबाइल जोन का ताला तोड कर चोरी की कोशिश की लेकिन वहाँ पर उन्हें गल्ला नहीं मिला इसी तरह महता ट्रेडिंग कंपनी से चोरों ने ताले तोड कर गल्ले में पड़े 51,730 रुपे चुरा लिये इस घटना की पूरी वारदाद CCTV लगे कैमरों में कैद हो चुकी है सहर में पिछ लिए दिनों कई दिनों से चोरियों का सिंसला लगातार जारी होने के कारण पुलीस की गस्त पर भी सहरवाज शोने सवालिया निशान लगा दिये हैं क्योंकि रविवार रात्री को जिस जगें चोरों ने चोरी की है वह भगेश सिंग चोग से बिलकुल सामने की तरफ है तथा यह सबसे वेस्ट एरिया होने के बावजूद चोर बेव परवा होकर के आदा दरजन दुकानों के ताले तोड़ कर चले गए जिस तरह शेतर में चोरियों का शिल्सला जारी है तथा अभी तक पुलिस ने किसी भी चोर का सुराग नहीं लगा पाई है उससे पुलिस के कारिया प्रनाली पर प्रसंद चिन खड़े हो रहे हैं तथा लोगों में पुलिस के परतीर रोज पढ़ता जा रहा है अब देख रहे हैं रतिया पलपल से राजेंदर मितल की ये रिपोर्ट अवी किसे किसे व olması भी किसे अते किसी अते क्स्रवब्च पब़ में आपिक्प justice बहा है किस्या नहा है और बश महीं चलर Wet धुकान पर क्या हासा हुआ है।